ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि आप नल वैल्यूज़ को क्यों इंपोर्ट कर इम्प्यूट करते हैं और कैसे इम्प्यूट करते हैं। There are many many methods out there और नल वैल्यूज़ होती क्या हैं हम ये भी देखेंगे। फर्दर मोर हम ये भी देखेंगे कि उनको इम्प्यूट करते वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना है और कौन कौन से पैरामीटर्स हैं जो इफेक्ट करते हैं आपकी नल वैल्यूज़ की imputation को। ठीक है, और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो प्लीज़ साथ साथ लिखते जाइएगा ताकि आपको मैं आपके लोगों के साथ वो सारी चीज़ें शेयर कर सकूं जो मशीन लर्निंग मेथड के अंदर हम यूज़ करते हैं to impute the null values. तो स्टार्ट करते हैं जी अपना लेक्चर अभी का। इसके अंदर हम देखने वाले हैं कि नल वैल्यूज़ क्या होती हैं और उन्हें इम्प्यूट कैसे किया जाता है या उन्हें कैसे फाइंड आउट किया जाता है और कौन कौन से मेथड इन्वॉल्व होते हैं। नल वैल्यूज़ की एग्जांपल बड़ी आसान मैं एक आपको देता होता हूँ। अक्सर औक़ात आपको पता है कि एक छल्ली है आपके पास, भुट्टा छल्ली, आप वो खा रहे हैं, ठीक है, या खाना स्टार्ट करने वाले हैं, उसमें सारे के सारे दाने अगर मौजूद हैं, वो दानों से भरी हुई है, तो वो पूरा एक डेटा फ्रेम समझ लें उसे आप। आपके पास एक छोटा सा बच्चा आता है, आप उसके दांतों को कहते हैं कि चलो भाई ये इतना एक एक काटी कर लो और आप ये खा लो। वो जितने दाने उठा के उसमें से ले गए वहां पे खाली स्पेसेस बन जाती हैं। ठीक है, उन खाली स्पेसेस को अगर आप डेटा फ्रेम में नल वैल्यूज बोलें तो ये कोई बात नहीं होगी। अब इसके अंदर मैं आपको नल वैल्यूज की एक चीज बता दूं कि नल वैल्यूज इंपॉर्टेंट हैं। क्यों इंपॉर्टेंट है इसकी रीजन मैं आपको बताता हूं। अगर वो बच्चा छल्ली के दानों के साथ साथ तुक्का भी निकाल के ले जाता तो आपकी छल्ली छल्ली रहती कभी नहीं। तो इस वजह से क्योंकि उसके इर्द गिर्द वाले जो पॉइंट्स हैं वो सारे के सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। क्यों? क्योंकि वो एक कॉलम से या एक लाइन से या पांच छह लाइनों से नल वैल्यूज हुई हैं, बाकी सारा डेटा तो मौजूद है ना हमारे पास। इसी तरीके से नल वैल्यूज हमारी काम करती हैं। अब हम देख के वहां पे ये तो नहीं कह सकते ना कि उस छल्ली में दाने नहीं थे, वहां पे मोती लगे हुए थे, ये तो नहीं कह सकते ना। तो अगर हमने उनको इम्प्यूट करना है तो हमें या तो हमें ऊपर से उठा के दाने वहां पे डालने पड़ेंगे या दाने जो पहले ऊपर पड़े हुए थे उन जैसे दाने बनाने पड़ेंगे, हम मोती नहीं उठा के लगा सकते। इसी वजह से जब आप नल वैल्यूज को डील करते हैं, you deal those null values based on that data set जो उसी डेटा फ्रेम के अंदर मौजूद है। सारी वैल्यूज वहीं से लेके आप वहीं से इम्प्यूट कर सकते हैं। You can not come from another data set और आप कहें कि अब मैं इम्प्यूट कर लूंगा। तो इस वजह से पहली शर्त यह है कि नल वैल्यूज आपकी सेम डेटा सेट से इम्प्यूट होनी चाहिए। Same data set should be use, पहली चीज। दूसरी चीज, अब अगर आप सेम डेटा सेट को यूज करके ट्रांसफॉर्म्ड डेटा बना रहे हैं That is also fine. क्यों? क्योंकि बेसिस तो वही है ना। अगर उससे कोई ट्रांसफॉर्म डेटा बना है, यानी कि उस पर कोई हमने imputation लगाई है और उससे हम नल वैल्यूज इंप्यूट करने वाले हैं या कोई मशीन लर्निंग का मॉडल लगाया, that's also fine. जाहिर बात है हम नल वैल्यूज को एट the end impute कर रहे हैं, और imputation इस वजह से जरूरी है कि उसके बगैर आपका मशीन लर्निंग का मॉडल नहीं चलेगा। एक मैं मिसाल देता हूँ, हमारे पास टाइटैनिक का डेटा था, आपको याद होगा अभी भी। टाइटैनिक के डेटा के अंदर आठ सौ इक्यानवे रोज हैं तकरीबन, ठीक है, और उनमें से एक कॉलम ऐसा था डेक का जिसके अंदर तकरीबन छह सौ प्लस वैल्यूज मिसिंग थी, six hundred plus value something like that, या फाइव हंड्रेड प्लस। और एक और कॉलम था हमारे पास, एज का था गालिबन या वो फेयर का था, एज का होगा, जिसके अंदर हमारे पास मिसिंग वैल्यूज थी, ठीक है, या नल वैल्यूज को मिसिंग वैल्यूज भी बोलते हैं। और इसमें मिसिंग वैल्यूज बहुत कम थी, अराउंड फॉर एग्जांपल अगर मैं मिसाल दूं कि सौ वैल्यूज मिसिंग है। अब यहाँ पे छह सौ मिसिंग वैल्यूज हैं, यहाँ पे सौ मिसिंग वैल्यूज हैं। अब छह सौ मिसिंग वैल्यूज अगर हमारे पास हैं तो अगर हम आठ सौ इक्यानवे माइनस सिक्स हंड्रेड करें तो हमारे पास नॉन वैल्यूज कितनी बची हैं, दो सौ इक्यानवे। और अगर हम आठ सौ इक्यानवे माइनस सौ मिसिंग वैल्यूज जो ये वाली हैं एज की, इसको चेक करें तो हमारे पास कितनी बचती हैं, सेवन नाइंटी वन। अब आपके पास दो फिगर्स हैं, एक है टू नाइंटी वन और एक है सेवन नाइंटी वन। आपको क्या लगता है कि जब हम मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करेंगे तो कौन सी वैल्यू एक्यूरेटली इंप्यूट होंगी? इंप्यूट का मतलब कैलकुलेट करना या फाइंड आउट करना बेस्ड ऑन सम कैलकुलेशन। जिसके पास ओरिजिनल वैल्यूज ज्यादा हैं। ये वही मिसाल है, अगर वो बंदा कोई बड़ा है, आपका दोस्त, अक्सर औकात ऐसा होता है ना, अगर वो छल्ली उसको पकड़ाएं तो वो खा जाता है इस साइड से, गोल गोल घुमाता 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 थोड़ी सी छोड़ता है वहां पे लाइन। सो उसको इंप्यूट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, but you can do that. Accuracy इसकी ज्यादा होगी। अब एक और मिसाल मैं देता हूँ आपको। मिसाल से पहले बल्कि मैं आपको समझा देता हूँ कि नल वैल्यूज के और कौन कौन से नाम हैं। नल वैल्यूज को हम मिसिंग वैल्यूज भी बोलते हैं और इनको हम नैन भी बोलते हैं, नैन वैल्यूज। नैन का मतलब है not a number, ठीक है। अब एक क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है, अगर आपके पास एक डेटा फ्रेम है जिसके अंदर तीन वैल्यूज आ सकती हैं, एक में जीरो है, एक में वन है और एक खाली है, इसमें टोटल नल वैल्यूज कितनी है जी इस एक तीन रोज के अंदर?
एक नल वैल्यू है ये वाली। इसका मतलब ये है ये है कि जब जीरो होगा ना, that is different than null value, ठीक है। और नल वैल्यूज को हम ब्लैंक्स भी बोलते हैं, खाली डब्बे। अक्सर औकात एक्सेल की फॉर्म के अंदर ब्लैंक्स हम इनको बोलते हैं, इनके कई नाम हैं। तो आपने जीरो को कभी नल वैल्यू नहीं कहना, और यहाँ पे नल वैल्यू वहां पे जीरो नहीं लगा देना, ठीक है। मैं अपने दोस्तों को जब पढ़ा रहा होता हूँ ना ऐसी चीजें, तो मैं ये नहीं कहता लगा देना, मैं वहां पे कुछ और लफ्ज इस्तेमाल करता हूँ, बड़ा मैं रुका हूँ इस्तेमाल करते हुए, आप समझ रहे हैं। और जीरो जो है ना, इसकी इन्वेंशन के ऊपर आपसे आज मेरी रिक्वेस्ट है कि कोई चैट जीपीटी पे लिखेगा how zero was invented. मैं कहता हूँ कि अलहदा राहत मिलती है पढ़ के कि यार क्या सोच थी उन बंदों की। एमी नहीं बोला जाता मैथमेटिक्स जो है वो नेचर की जुबान है, सबसे खूबसूरत जुबान है, और जिसको मैथ आ गई ना वो नेचर के राज जानना स्टार्ट कर देता है। And this is true. आप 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 तो data science पढ़ रहे हैं ना, इतना डेटा दुनिया में पड़ा है, ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि हमें बहुत कुछ पता चल गया, लेकिन जस्ट इमेजिन अगर आप मैथ पढ़ना स्टार्ट करें। By the way, I am not going into philosophy here, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि एक दफा देखिएगा यार, एक दफा ना आप रामानुजन का जो वो फिल्म है ना वो जरूर देखिएगा मैथमेटिक्स पे, अगर आपके पास टाइम है। वो जारी बात है, मैं इस वजह से नहीं कह रहा कि फिल्म देख के आप मतलब किसी और टाइप की फिल्में देखना स्टार्ट करते हैं, हम जस्ट सेइंग कि ये एक एक अच्छी चीज है आपको देखने के लिए, रामानुजन जो इंडियन थे। खैर, यहाँ पे आपको पता चल गया। अब एक और चीज यहाँ पे याद रखिएगा कि खाली जगह का मतलब ये नहीं है कि वहां पे कुछ जीरो है। इसकी मिसाल मैं देता हूं, आप पांच बच्चों को खड़ा कर देते हैं कि मैं अभी आया, अपनी जेब में से पैसे निकालो, ठीक है। पांच बच्चों को खड़ा कर लेते हैं, मैं अभी आता हूं, मैं अभी आया, आप अपनी जेब में से पैसे निकालो। चार बच्चे वहां पे खड़े होते हैं, एक के पास सौ रुपया, एक के पास पचास रुपया है। ये चार बच्चे हैं, ये खड़े हैं, पांचवा तितर हो गया, तितर हो गया मतलब गायब हो गया वहां से। ये कहता मेरे पास पचास रुपए हैं, ये कहता मेरे पास सौ रुपए हैं, ये वाला कहता है कि मेरे पास तीस हैं, ये कहता मेरे पास तो है ही कोई नहीं, मतलब जीरो, ठीक है। ये तितर हो गया। अब ये जो पांच में से एक तितर हो गया, यहाँ पे एक ब्लैंक बच गया, मतलब वो है ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। So this is null value. जिसके पास जीरो है वो बंदा तो है ना, मतलब वो डाटा यूनिट तो है ना, है जीरो वो अलग बात है कि उसके पास था कुछ नहीं। Zero is also a value, zero भी उसी तरीके से नंबर है जैसे तीस है।
वो अलग बात है कि जीरो की वैल्यू कम है, ठीक है। सो, इस वजह से ये सारा न्यूमेरिक डेटा है, जीरो भी न्यूमेरिक में आएगा, थर्टी, हंड्रेड भी, फिफ्टी भी। नल किसी कैटेगरी में नहीं आ रहा, नल is null, खत्म, टाटा बाय बाय। समझ रहे हैं बात को? सो, इस चीज को याद रखें। अब हम मेथड्स की तरफ जाते हैं कि नल वैल्यूज को इंप्यूट क्यों किया जाता है। पहली चीज तो ये, जितना डेटा हो उतना कम है, ये बात तो आपको पता है ना। अगर आप ये कहें कि जी मेरे पास नल वैल्यूज आई हैं, आप कहते हो छोड़ो यार क्या इसको इंप्यूट करना, उठा के बाहर फेंक दो सारी नल वैल्यूज। तो अगर आप ऐसा काम करेंगे, इसको बोलते हैं number one, dropping the null values. This is first method of dealing with null values. Unfortunately this is also method. अब हम मेथड्स की तरफ जा रहे हैं कि कौन कौन से मेथड है नल वैल्यूज को डील करने के। imputation की बजाय मैं यहाँ पे लफ्ज डील का इस्तेमाल करूंगा, डीलिंग विद नल वैल्यूज। पहला है उठा के बाहर फेंक दो नल वैल्यूज को, मतलब वो जो पांच बच्चे थे यहाँ पे, वो बंदा कहता है चलो छोड़ो आप चारों का हिसाब करते हैं। समझ रहे हैं बात को? अब दूसरा तरीका, अब बड़ी अच्छी एग्जांपल यहाँ पे आपको समझ आएगी। ये बंदा कहता है हाय बेचारे के पास कोई रुपया नहीं है, ठीक है, आपके पास तीस हैं, आपके पास सौ हैं, आपके पास पचास हैं। वो जो भागा है ना, अगर वो उसको लालच दे कि हम सारे पैसे जमा करके उसकी एवरेज निकाल के आपको भी दे देते हैं, तो वो बच्चा वापस आ जाएगा डेटा फ्रेम के अंदर। So that is how you deal the null values with the first method, sorry दूसरा मेथड है, उसको बोलते हैं जनाब, आप अगर इसको सिंपली बोल दें मीन imputation. मीन imputation. अगर साथ वाले बच्चे ये कहें कि उसके पास सर कुछ भी नहीं था, वो ना किसी ने दिए उसे पैसे इस ईद पे, हमारे पास तो थे, इसने खर्च लिए हैं सारे के सारे, मेरे पास पचास बचे, मेरे पास सौ बचे, वो कहता अच्छा इसी इसको ईदी किसी ने नहीं दी, so you what you do, you you say कि चलो ठीक है सभी के इकट्ठे करो उसमें से दे दो, मीन imputation, एवरेज निकाल के। तीसरा मेथड है मीडियन imputation. आप एक वैल्यू का मीडियन लेके उससे इंप्यूट करते हैं। और ये जो मैं बात कर रहा हूं ना, I am talking about within feature, कि एक कॉलम के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, रोज की बात नहीं कर रहा। एंड मीन मीडियन कहां पे यूज होते हैं? For for numeric variables, numeric के लिए। तो इसका मतलब है अगर हमने न्यूमेरिक वैल्यूज को इंप्यूट करना है, we can use mean और मीडियन।
ठीक है, एक और चीज मैं आपको बताना यहाँ पे भूल गया, ड्रॉपिंग नल वैल्यूज का मतलब ये है कि आप पूरे का पूरा कॉलम उड़ा दें जहां पे नल वैल्यूज। ठीक है, अगर आप रोज उड़ाएंगे ना तो आप छह सौ की छह सौ रोज उड़ा रहे हैं, पीछे आपका डेटा थोड़ा बचना है। अगर सिर्फ कॉलम उड़ा रहे हैं तो एक कॉलम जा रहा है, बाकी डेटा वहीं पे। So either you remove a column और रिमूव the रोज। कब कॉलम और कब रोज को रिमूव करना है? जब क्वांटिटी कम हो नल वैल्यूज की, you can remove रोज। जब क्वांटिटी ज्यादा हो तो उस कॉलम को निकाल दें जिसकी ज्यादा है। ठीक है, सो रोज या कॉलम, इन दोनों में से एक को ड्रॉप करते हैं। तो हम मीन मीडियन की बात कर ली, अब ये मैं ड्रॉपिंग कॉलम्स की बात कर रहा था, ड्रॉपिंग नल वैल्यूज की। अब अगली तरफ जाते हैं जी। अगली क्या चीज है हमारे पास इस वक्त, that is mod imputation. Mod imputation क्या है कि आप जितनी वैल्यूज हैं उसमें जो बार बार वैल्यू आ रही है ना उसके साथ रिप्लेस कर दें। ठीक है, जो वैल्यू बार बार आ रही है, और बार बार तो काफी आ रही होती हैं, तो जो सबसे ज्यादा बार बार आ रही है उससे रिमूव कर और उससे इंप्यूट कर लें। ठीक है, सबसे ज्यादा बार बार, सबसे ज्यादा बार बार जो वैल्यू आ रही है उससे आप उसको इंप्यूट कर दें। ठीक है जी। अब मीन मीडियन मॉड की तो आपको समझ लगेगी। मॉड जो है ये कैटेगोरिकल और न्यूमेरिक दोनों में यूज किया जा सकता है depending on the data. So this can be used either for numeric और for both numeric and categorical, लेकिन डिपेंड करता है, ये आपकी सेंस ने बताना है कि मैंने कौन सा क्यों मेथड यूज करना है। ठीक है, समझ आ गई बात की। अब यहां पे फ्रीक्वेंसी अगर किसी की ज्यादा है तो उसी की बात हो रही है, मैं फ्रीक्वेंसी की ही बात कर रहा हूँ। ठीक है, मॉड मीडियन मॉड आपको मैंने पढ़ाया वो तो उसमें मैं ज्यादा टाइम नहीं लगा रहा। पांचवें पे चलते हैं जी, यहां से काम स्टार्ट होना है सही वाला। और अब जो अगली imputation है that is regression imputation.
इस imputation में क्या होता है, आप क्या करते हैं, आपके पास दो कॉलम है और रिग्रेशन किन कॉलम्स के अंदर होती है आपको पता है। ये है मेरे पास एक कॉलम जिसके अंदर मिसिंग वैल्यूज हैं, ठीक है। ये कॉलम है जिसके अंदर फील्ड मतलब सारी वैल्यूज ओके हैं, ठीक है। इसको मैं ओके कॉलम कह देता हूं। अब यहाँ पे टोटल डेटा है हमारा सौ रोज का और इसमें पच्चीस मिसिंग है, पचहत्तर अवेलेबल है, ठीक है। हम क्या करेंगे, पचहत्तर के ऊपर, दोनों न्यूमेरिक हैं फिलहाल, पचहत्तर के ऊपर इसका सिंपल लीनियर रिग्रेशन का मॉडल तैयार कर लेंगे। समझ आई बात की? मैं आपको बताता हूं आपने क्या करना है। ये जो पचहत्तर नॉन वैल्यूज है ना, उनको साइड पे करना है, इसकी भी पचहत्तर निकाल लेनी है, इनको करना है plot, something like this. Plot करके आपने सिंपल लीनियर रिग्रेशन लगाई, आपके पास ये लाइन आई, लाइन ने दी आपको एक equation y is equal to ax plus b, something like that, ऐसे ही है। अब इसमें आपने क्या किया, y आपके पास ये है, x ये है, आपके पास इक्वेशन आ गई। अब जो मिसिंग वैल्यूज है ना y की, वो सारी की सारी इससे इंप्यूट कर लें। आपके पास x की वैल्यू भी है, a भी है, b भी है। समझ नहीं बात की है नहीं आई? मैं इसीलिए आपको सिंपल लीनियर रिग्रेशन के दौरान बताया था यहाँ पे इक्वेशन का बड़ा रोल है। और जो साइंटिस्ट या माइक्रोबायोलॉजिस्ट या केमिकल इंडस्ट्री के अंदर जो लोग हैं ना, अगर उनसे बात की जाए कि स्टैंडर्ड कर्व क्या होती है, स्टैंडर्ड कर्व अगर किसी ने आप में से भी बनाई है तो आपको याद होगा, स्टैंडर्ड कर्व इसी इसी मामलात पे चलती है सिंपल लीनियर रिग्रेशन में। तो ये इक्वेशन आपके पास आ गई। आपके पास y की वैल्यू अगर आपने फाइंड आउट करनी है, जहां पे x सत्रह है, आपके पास a भी होगा b भी होगा, इंटरसेप्ट इंटरसेप्ट भी और कोएफिशिएंट हो। ये जो आपके पास क्या था यार, इंटरसेप्ट था और क्या इसको क्या कहते हैं दोनों को, एक इंटरसेप्ट था, दूसरा क्या था, स्लोप, ठीक है। इंटरसेप्ट ऑफ स्लोप की वैल्यू आपके पास है, सत्रह लगाना है आपने, आपके पास वैल्यू आ जानी। सो, हर पॉइंट के लिए भाई साथ साथ चलेगा ये काम। अब मुझे एक बात बताएं, मुश्किल है यार इंप्यूट करना कुछ, अगर आपको पता है। हुण एक गल तो और क्या रखना है, जितनी ये अच्छी फिट लाइन होगी ना उतनी imputation अच्छी होगी। And this is based on only one variable, ये वन वेरिएबल की बेस पे हो रही है। अब मैं दूसरी बात करने लगा हूं रिग्रेशन की लाइन में। अगर आपके पास अच्छे वाले variable x one, x two, x three, x four ये सारे ठीक हैं और एक्स फाइव की आपने इंप्यूट करनी है, ये सारे के सारे न्यूमेरिक हैं, तो आप मल्टी लीनियर रिग्रेशन नहीं लगा सकते, और भी अच्छा हो जाना काम। क्या ख्याल है?
चलो एक और बात मैं बता देता हूं आपको, क्या याद करेंगे। अगर आपके पास कैटेगोरिकल भी हैं, आप उनको इनकोड कर लें, के नियरेस्ट नेबर स्टार्ट कर दें। इसका मतलब क्या हुआ कि दुनिया जहान के जितने मशीन लर्निंग के एल्गोरिथम है, you can actually utilize them to predict some missing values. Basically तो आप अननोन को प्रेडिक्ट कर रहे हैं ना, यही तो मशीन लर्निंग करती है। समझ आ रही बात की कि नहीं आ रही? तो before going to predict Y, आप अपने पहले एक्स तो सीधे कर लेना। अब यहाँ पे एक मिसाल बनती है, फैसलाबादी मेरे से नहीं रहा जाता, सॉरी फॉर that. ਉਹ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਘਰ ਬੈਠਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਬਦਲ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਮਿਸਿਸ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਪਹਿਲੇ ਜੁੱਤੀ ਤਾਂ ਬਦਲੋ, ਮੇਰੀ ਪਾਈ ਹੋਈ। सो पहले एक्स तो ठीक कर लेना, समझ रहे हैं बात को? एक्स आप ठीक कर लें पहले, फिर जो है वाई के अंदर आप घुसें कि वाई को बाद में प्रेडिक्ट करें। So this is how you impute the values based on other x, based on the other x. अच्छा, यहाँ पे अब जो मैंने यहाँ पे चीज आपको बतानी है ना एक, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो कैसे? आपके पास ये फीचर्स हैं सारे x one, x two, x three, बल्कि इसको मैं रियल लाइफ एग्जांपल के साथ ही आपको बता देता हूँ। आपके पास है एज, सेक्स, पी क्लास, याद है ना ये सारे? और आपने फाइंड आउट करना है, फेयर भी है, और आपके पास जो वाई है वो है जनाबे वाला सर्वाइव्ड, ये वाई है और ये दूसरे जो हैं वो सारे एक्स हैं। आपके पास फेयर के अंदर मिसिंग वैल्यूज हैं, सौ मिसिंग वैल्यू है, तो आप क्या करें, पहले फेयर को इंप्यूट करें मशीन लर्निंग के थ्रू, सिर्फ मिसिंग वैल्यू को, ठीक है, बेस्ड ऑन अदर वैल्यूज। पहले फेयर को इंप्यूट कर लें, फिर आप आगे जाएं वाई की तरफ। So this is how you can use linear regression और अदर रिग्रेशन मॉडल्स। कोई भी रिग्रेशन मॉडल जो है वो आपको बेसिकली किसको इंप्यूट करने के लिए बताता है, न्यूमेरिक वैल्यूज को, ठीक है। और अगर आप कोई और मॉडल यूज कर लें, you can use that to for categorical values. यहां तक आपको समझ आ गई कि नहीं आई? ओके हो गया होगा होपफुली। अच्छा जी, रिग्रेशन Methods की आपको समझ आ गई, imputation की या अदर मशीन लर्निंग मेथड। अब चलते हैं के नियरेस्ट नेबर की तरफ, जो हमारा छठा मेथड है, K nearest neighbour, K N N imputer.
और जनाबे वाला ये इतना मशहूर ज़माना इम्प्यूटर है ना, रीज़न आपको मैं अभी बता के हटा हूँ, पढ़ाया भी है अभी के नियरेस्ट नेबर, तो आपको और अच्छे तरीके से समझ आ जानी है। के नियरेस्ट नेबर का सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये क्लोज्ड नेबर्स की बेस पे आपको इम्प्यूट करके देता है, ठीक है। और अगर आपको इस एल्गोरिथम का पता है, आप सिर्फ नंबर ऑफ नेबर्स और डिस्टेंसेस वगैरह सेट करें, आपके पास ओरिजिनल वैल्यू के करीब करीब आ जाएगी, यानी कि इसकी एक्यूरेसी ज़्यादा होगी compare to other methods. Reason क्या है कि आपके पास यहाँ पे कैटेगोरिकल इनपुट वेरिएबल्स भी आ सकते हैं, न्यूमेरिक दोनों आ सकते हैं, आपने डिस्टेंस फाइंड आउट करना होता है एट the end, ठीक है। तो बेसिकली ये साइकिट लर्न के अंदर ऑटोमेटिकली चल पड़ेगा के नियरेस्ट नेबर, लेकिन के की वैल्यू अगर आपको कम रखते हैं ना, मतलब पांच रखते हैं, तो आपके पास इंप्यूटेड वैल्यूज डिफरेंट आएंगी। के की वैल्यू अगर दस रखते हैं तो इंप्यूटेड वैल्यूज डिफरेंट आएंगी। रीजन बिहाइंड that is, आपको मैंने बता दिया है कि उस सर्कल के अंदर या नेबर्स के अंदर ज्यादा लोग आएंगे तो हर बंदा कहेगा मेरा है, मेरा है, मेरा है, मेरा है, मेरा है, तो उसको जनरलाइज करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। आइदर we take mean या वेटेड मीन या समथिंग लाइक that, तो उसको जनरलाइज करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आप एक अच्छी के की वैल्यू रखते हैं, मतलब पाँच, सात, ग्यारह, बारह, तो उसकी बेस पे भी आप इंप्यूट कर सकते हैं। तो इसलिए या तो आप डायरेक्टली इंप्यूटर यूज कर लें डिफरेंट लाइब्रेरीज के, अदरवाइज I would suggest कि आप मॉडल ट्रेन करके, जैसे मैंने आपको पिछली दफा यहाँ पे बताया कि आप पहले अपने एक्स मिसिंग वैल्यूज को यहाँ पे चेक कर लें, ठीक है, इस जगह पे, फिर आप आगे जाएं, ठीक है। तो के नियरेस्ट इंप्यूटर नेबर का इंप्यूटर भी है, वो हम यूज कर सकते हैं बेस्ड ऑन the algorithm जो अभी हमने पढ़ा था। फिर आती है मल्टीपल imputation, छह के बाद सातवां मल्टीपल imputation. इसके अंदर क्या होता है, आप अपनी y की यानी कि x के अंदर जो आपकी अननोन वैल्यूज है वो निकालते हैं, ठीक है, और मल्टीपल मॉडल्स को उसकी मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करने के लिए लगा देते हैं। मतलब के नियरेस्ट नेबर भी लगा दिया, लीनियर रिग्रेशन भी लगा दी, डिसीजन ट्री भी आपने लगा दिया, कुछ और जो आपके मॉडल्स हैं उनको भी लगा दिया, एट the end सभी को कंबाइन कर देते हैं। इससे क्या होता है, बला की आपके पास एक्यूरेसी आती है, लेकिन बला के रिसोर्सेज भी जाते हैं, ठीक है। So this is a nice method, लेकिन कभी जरूरत नहीं पड़ती इसकी। अगर आप बहुत ही कोई एक्यूरेट मॉडल ट्रेन कर रहे हैं then you can use this, सही हो गया। और आप इसमें मीन imputation भी यूज कर सकते हैं, मीडियन भी, रिग्रेशन भी, फिर एट the end आप उनको कंपेयर करते हैं। So using multiple models to impute missing values and then aggregate them या combine them।
ठीक है, और उसमें से जो बेस्ट हो वो आप रख लेते हैं कि मेरे पास ये करीब करीब आ रही है। और बेस्ट कैसे फाइंड आउट की जाती है? Based on the accuracy of one model to another model, ठीक है। अच्छा जी, इससे फाइन मतलब पहले आप मॉडल ट्रेन करते हैं, सभी की imputation लेके फिर फाइनल imputation की तरफ जाते हैं। अब आगे चलते हैं, अगला एक और मेथड है हमारे पास जो टाइम सीरीज के अंदर यूज होता है, जिसे हम बोलते हैं least last observation, not least, last observation carried forward. ये कमुलेटिव डेटा के अंदर यूज होती है या टाइम सीरीज के डेटा के अंदर यूज होती है। इसको बोला जाता है आठवां method, last observation carried forward, last observation carried forward. इसको last observations carried forward, L O C F भी इसे बोला जाता है। इसको फॉरवर्ड फिल भी कह सकते हैं आप, कुछ लोग इसको कहते हैं, लेकिन इसको मैं बताता हूँ इसका मकसद क्या है। मेरे पास यहाँ पे डेट इन्वॉल्व होनी चाहिए, डेट या टाइम, मतलब यहाँ पे यकम जनवरी, दो जनवरी, तीन जनवरी, so on and so forth. मेरे पास आठ नौ ये वाली वैल्यू है, मेरे पास तीन जनवरी की नहीं है। So sometimes what we do, we take the previous value and put in forward, ठीक है, इसको बोलते हैं last observation carried forward. अब मुझे कोई बता सकता है, अगर किसी ने python ka chilla पिछला किया हुआ है, कि हम यहाँ पे मीन क्यों नहीं लेते टाइम सीरीज में? उसकी रीजन आपको मैं बता देता हूँ। क्योंकि आपके टाइम सीरीज के डेटा में, अच्छा चलिए टेम्परेचर का डेटा टाइम सीरीज का लेते हैं। मुझे बताएं जनवरी आपका नवंबर से जनवरी का टेम्परेचर और होगा, जून से अगस्त का टेम्परेचर और होगा। अगर आप इसको मीन के साथ फिल कर दें, फॉर एग्जांपल यहाँ पे है वन डिग्री, यहाँ पे है आपका इकतीस डिग्री, अगर आप इनका मीन ले लेंगे तो क्या होगा, सीजनैलिटी का इम्पैक्ट ऐसा होगा कि आपका डेटा सही नहीं होगा। तो इस वजह से लास्ट ऑब्जर्वेशन कैरिड फॉरवर्ड का एक मेथड है। एक और मेथड है जिसको हम बोलते हैं next observation carried backward. Same वही चीज है, नाइन्थ नंबर पे आता है next observation carried backward. ये क्या चीज होती है? Next observation carried backward, N B N B C B, N O C B होना चाहिए। चलो मैं इसकी एब्रिविएशन बाद में देखता हूँ, पहले आपको बता दें ये क्या होता है। जैसा कि भाई नाम से जाहिर है, अगली को पीछे को ले आना, ठीक है। एक और मेथड जो है जो मुझे देखने को कम मिलता है लेकिन काफी लोग उसको डिप्लॉय करते हैं, that is taking the mean of next and previous values. ठीक है, आप क्या करते हैं, पहली और अगली चीजों दोनों को लेके चलते हैं। उसका एक प्रॉपर नाम है, अगर आप चेक करें ना तो उस एक प्रॉपर नाम को बोलते हैं इंटरपोलेशन, यानी कि ट्रांजिशन वैल्यू होती है। अब इंटरपोलेशन क्या होता है, काफी लोग यहाँ पे बार बार कमेंट कर रहे हैं इंटरपोलेशन का भी बता दें, इंटरपोलेशन का भी बता दें आगे भाई। इंटरपोलेशन इंटरपोलेशन ये होती है, मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ। आपने कभी रंग भरे हैं किसी चीज में? जब दो रंगों को मर्ज करना होता है तो हम बीच में ट्रांजिशन नहीं आ जाती उसके, एक ऐसी स्टेज जहां पे अगली का भी इंपैक्ट हो पिछली का भी हो, उस स्टेज को हम कहते हैं, यार इसके लिए इंटरपोलेशन तो डेटा का लफ्ज है, आर्ट के अंदर इसका स्पेशल एक नाम होता है, इम्बेड करना या मर्ज करना, समथिंग लाइक that, मतलब दोनों मिक्स होके वहां पे आ जाएं। अक्सर औकात ये इंटरपोलेशन का मेथड जो है ना, इंटरपोलेशन का मेथड आपके जी I S के डेटा पे लगता है, global positioning system G P S या जी I S. इससे क्या होता है, जी I S का डेटा होता है जहां पे मैपिंग इन्वॉल्व है। आपने देखा था फ्लडिंग का डेटा लोगों ने इंप्यूट किया था, फ्लडिंग का डेटा मैप पे भी लगाया था उन्होंने, काफी लोगों ने, और उसके ऊपर कलर्स भी किए थे कि यहाँ पे ज्यादा फ्लड है, ठीक है, यहाँ पे कम है क्योंकि लाइट कलर है, फिर यहाँ पे और भी ज्यादा है, ठीक है। और अक्सर औकात बीच वाले पॉइंट्स का नहीं पता होता था, तो वो क्या करते हैं, वो मर्ज कर देते हैं दोनों डेटा सेट को, तो वहां पे एक हल्का सा कलर आ जाता है, ठीक है। This is called interpolation. Interpolation में क्या होता है, अगली और पिछली वैल्यू का थोड़ा सा मिक्सचर, राइट जी। अच्छा नहीं, heat map is different thing. Heat map में कलर बार जो होती है वो मिक्सचर होती है, heat map is different thing, वो एक और चीज है। ओके, अब हमने कौन कौन सी चीजें देख ली, हमने देख ली है मल्टीपल imputation भी देख ली है, लास्ट नेक्स्ट भी देख लिया है। एक और चीज आती है ग्यारह पे, इसका पता है क्या है आपको? रिसेंटली एग्जांपल भी मैंने दी थी और मिसाल भी, and then I told you कि यार इसको सर्च भी करना, मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेशन।
इसकी बेस पे भी आप इंप्यूट कर सकते हैं। कैसे करते हैं उसकी मिसाल मैं आपको दे देता हूं। ये आपका एक डेटा है, आप इसमें से मिसिंग वैल्यूज सारी की सारी निकाल दें। निकालने के बाद इस डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन चेक करें कि ये कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। डिस्ट्रीब्यूशन चेक करने के बाद आप उनको दोबारा से एस्टिमेट करें बेस्ड ऑन the distribution. इसके पीछे इक्वेशन होती है बाकायदा, लेकिन this is something maximum likelihood कि ये कहाँ पे मैक्सिमम इसके होने के चांसेस हैं। आपको मैंने मिसाल नहीं दी थी यार वो डब्बे की जिसके अंदर आपने डिफरेंट कलर्स के वो रखे हुए थे बॉल्स। मैंने आपको बोला था इसमें पचास वो हैं पचास वो, लेकिन आपको नहीं पता। आप क्या करेंगे, दस निकालेंगे और उसकी बेस पे आप कहेंगे कि ज्यादा चांसेस इसके हैं। हम क्या करते हैं, मिसिंग वैल्यूज सारी निकाल दी, नॉन वैल्यूज की बेस पे बता रहे हैं कि अच्छा टोटल क्या होगा। समझ आ रही? मिसाल मैं आपको दे देता हूं। आपके पास थे यहाँ पे सौ पॉइंट्स, बीच में से आपके जो मिसिंग पॉइंट्स थे वो थे तीस। आपने तीस निकाल दिए, पीछे पीछे बचे सत्तर। ठीक है, सत्तर की बेस पे आप कहते हैं ये आपके पास तीन क्लासेस थी, ठीक है, तीन क्लासेस थी। मैं एक मिसाल दे रहा हूं, आप ये जो इंप्यूट कर रहे हैं value that is actually classification. तो आप क्या करेंगे, सत्तर की बेस पे बता सकते हैं कि ये तीस में से कितने पॉइंट्स किधर जाने और कितने किधर जाने। ठीक है, वो रेड ब्लू बॉल्स की जो मैंने आपको एग्जांपल दी थी उसको माइंड में रखिएगा। अगर मैं सत्तर की बेस पे कहूं कि जो रेशियो बन रही है तीनों क्लासेस की वो बन रही है ट्वेंटी फाइव और for example thirty and then seventy, तो आप हर क्लास में उस हिसाब से डिवीजन कर देंगे। लेकिन मैक्सिमम लाइकलीहुड के अंदर बाकायदा डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे देखा जाता है कि ये पॉइंट अगर वहां जा रहा है तो वहां पे क्लास कौन सी होगी। So this is one of the methods जो बहुत कम यूज होता है, but I am giving you an example क्योंकि काफी ज्यादा एल्गोरिथम्स इसकी बेस पे चलते हैं। ओके जी, अच्छा अब कुछ और मेथड्स भी हैं। परेशान तो नहीं हो गए, मैं ज्यादा तो नहीं पढ़ा रहा? अगर परेशान हो गया I can stop. चलो फिर होए रहो, मैं तो पढ़ाई जाना। ਅੱਗੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਹੀ ਚਲਾਣਾ ਬਿਹਤਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਜ਼ਰਾ। ਸੋ हमारे पास जो अगला मेथड है, यार मैथ की सीरीज आप में से कौन कौन देख रहा है जो हमारे चैनल पे अपलोड हो रही है? अगर आप उसे मिस कर रहे हैं, बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, क्योंकि अब जो मैं लफ्ज लिखने लगा हूं वो बड़ी डिटेल में वहां पे बताया गया है। वो लफ्ज क्या है? मैट्रिक्स।
और इस चीज को हम बोलते हैं मैट्रिक्स कंप्लीशन। ये है सही मैथमेटिकल मॉडल। मैट्रिक्स का लफ्ज आपने बड़ी दफा सुना होगा। मैट्रिक्स आज चार दिन पहले आजाद चाय वाला की भी एक रील आई है एंड्रयू टॉट के बारे में। एंड्रयू का पता है किसी को? वो जो काफी लोग क्लेम करते हैं, वो बड़ा मिलीनियर बिलीनियर है अमेरिका का, लोग क्लेम करते हैं कि वो जो है वो पाकिस्तानी रहा है, समथिंग लाइक that. वो बंदा कहता है अपने मैट्रिक्स से बाहर निकले। मैट्रिक्स का मतलब है कि जहां पे जो कुछ आप कर रहे हैं ना, वो गटर के डड्डू नहीं बने, सिंपल सी बात है। गटर से बाहर निकलें और दुनिया को देखें। अपने मैट्रिक्स यानी अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाएं, अपने अपनी जो थिंकिंग है उसके लेवल को इंप्रूव करें। और हमारा मसला मसला ये है कि जब हम आगे जाते हैं ना तो काम खराब होता है। एक और अपना भाई है, गरीब हो, समझ रहे बात? अब एक चीज याद रखें यार, जब आप अपने मैट्रिक्स में रहते हैं तो आप कहते हैं सब बेहतर है। इसकी मिसाल मैं देता हूं, मैं पाकिस्तान में जिस एरिया से बिलोंग करता हूं ना, यकीन माने वो middle class to lower middle class families का एरिया है। मैं खुद एक मतलब कह लें कि मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखता हूँ, and I am am really proud of it, क्योंकि मिडिल क्लास था तो इतनी मेहनत करके आगे आ गया, वरना आपको पता है मुश्किल हो जाता है पढ़ना। वो एक पैशन होना चाहिए बंदे के पास पढ़ने के लिए। सो एट that point मैं जब वहां पे था ना, मुझे ये था मैं बाइक पे जाता हूँ, यूनिवर्सिटी पास है, मास्टर कर लिया, इधर ही कोई पच्चीस तीस हजार चालीस हजार में जॉब मिल जाएगी, यूनिवर्सिटी में मुझे मिली हुई थी, अपनी दुनिया सीधी है भाई, that's it. लेकिन पता नहीं क्या हुआ, एक दफा एक रिलीजियस स्कॉलर है, मैं नाम नहीं लूंगा वरना लोग वो अफिलिएट कर देते हैं, वो यूनिवर्सिटी में आए तो उनकी एक बात मुझे खनक गई। वो बात ये थी कि यार आप अपने लिए नहीं ना, कम से कम पाकिस्तान के लिए सोचें कि कोई तो ऐसा हो जो पाकिस्तान को एक अच्छी राह दिखा सके, जो बच्चे आने वाले हैं। वो कहते हैं हर किसी में पोटेंशियल होता है कुछ करने का, अगर आप उस पोटेंशियल को आज फाइंड आउट कर लेना तो आपकी जिंदगी बाकी उस पोटेंशियल को अगर अचीव करने में आप लगा देते हैं ना, तो आप वो सारा तो नहीं लेकिन उसका कुछ परसेंटेज पा लेंगे। और इसी लिंक को बनाया अब्बा जी अल्लाह में जन्नत नसीब करे, वो एक बात कहते होते थे कि कभी भी ना अगर आप इतना अचीव कर सकते हैं उतना सोचना ही नहीं है, थिंक बिगर। अगर उसका आधा भी मिल जाए that is enough for you, लेकिन अगर जो आप सोच ही आधा रहे हैं उसका आधा मिला तो आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। सो, इसी वजह से वो बात मुझे याद आती है कि अपने मैट्रिक्स से बाहर निकलें, ठीक है। अब मैट्रिक्स से बाहर निकलने का मतलब, ये मैट्रिक्स कंप्लीशन की एग्जांपल आपको मैं देने वाला हूं, आपको समझ आ जाएगी।
A man is known by the company he keeps. आपका मैट्रिक्स क्या है? आपके यार दोस्त, आपकी फैमिली मेंबर्स। अगर कोई एक बंदा मिसिंग हो जाता है, मतलब फैमिली से बाहर चला जाता है, या वो कहीं पे कोई ट्रेनिंग लेने गया या कुछ लेने गया, लेकिन लोगों को पता है वो आपके साथ था, तो वो आपकी अदात को समझेंगे कि उस बंदे की अदात ही, ठीक है। सो मैट्रिक्स क्या है बेसिकली? मैट्रिक्स कंप्लीशन के अंदर क्या होता है कि आप आप क्या करते हैं, आप एक मैट्रिक्स बनाते हैं, कॉलम का पता है ना क्या होता है, और जो यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज हैं ये डिफरेंट मैथमेटिकल मॉडल्स जो हैं या इक्वेशंस जो हैं या कैलकुलेशंस जो हैं वो इन मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करने में हेल्प करती हैं। And this matrix matrix completion जो है, ये वाले मेथड कहाँ पे यूज होता है? ये वाला मेथड यूज होता है जब आपकी डायमेंशंस हाई हैं डेटा की, कॉलम बहुत ज्यादा हैं आपके डेटा के, समझ रहे हैं बात को? और जब कॉलम ज्यादा हैं तो आपके पास डेटा जो है बड़ा हैवी किस्म का है, या आपका डेटा थ्री डायमेंशन या फोर डायमेंशन के अंदर है। टेंसर्स की जब हम बात करेंगे, आपका फिगर्स का डेटा, आपका तस्वीरों का डेटा, जाहिर बात है उसमें भी तो आनी है ना न्यूमेरिकल वैल्यूज और मिसिंग वैल्यूज, समझ रहे हैं बात को? अब मैं मैं आपको एक बात बताता हूँ, बिल्कुल उसामा भाई उस पर भी हमने काम करना है नमपाई के ऊपर। मैं सिर्फ मशीन लर्निंग को थोड़ा सा फिनिश कर लूँ, वो फिर जब हम टेंसर फ्लो की तरफ जाएंगे तब मैं आपको नमपाई के बारे में बताऊंगा। अब आपको सिर्फ एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ। How is it possible ये फायरफ्लाई का जो या डिफरेंट किस्म के एल्गोरिथम आ रहे हैं ai इमेजेस के, वो कैसे फाइंड आउट कर लेते जो आपने सोचा है वही मंगाना है? उसके अंदर बहुत बड़ा रोल इंटरपोलेशन का, आपकी मशीन लर्निंग के मॉडल्स का, और उससे भी ज्यादा जो मिसिंग चीज होती है ना, जो डेटा उनके पास भी नहीं है। आप लिखते हैं कि फॉर एग्जांपल कबूतर को गन्ने का जूस पिलाते हुए, ठीक है, उनके पास ना तो गन्ने के जूस का उन्हें पता है, लेकिन शुगर केन का पता है, कबूतर का उन्हें पता है। So what they will do, they will impute those missing information based on different things. अगर वो टू डी के अंदर है तो बाकी चीजें कर लेंगे, अगर हाई डायमेंशन में है तो matrix completion is one of the tools that they use, ठीक है। अब इसमें कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, आपको दो मेथड मैं यहाँ पे बताऊंगा मैट्रिक्स कंप्लीशन के, जिसको हम बोलते हैं S V D method number one, S V D D sorry, number two is आपका पी सी ए। कभी किसी ने सोचा है कि पी सी ए जो है वो यूज किया जा सकता है मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करने के लिए? हम लोग वहां तक जाते ही नहीं है ना, हम कहते हैं मीन मीडियन मोड होता है, ओके भाई जाने दो। और यकीन माने मैं बड़े बड़े डेटा साइंटिस्ट को फॉलो करता हूँ, I didn't see anybody going more than iterative imputer या के एन एन इम्प्यूटर, इससे आगे वो नहीं जाते। सिर्फ साइंटिस्ट जो पेपर्स वगैरह पब्लिश करते हैं वो जाते हैं। सो एस वी डी जो है यह है singular value decomposition. S V D is, अगर मैं इसको दोबारा से लिखूं यहाँ पे, S V D is singular value decomposition method, singular value decomposition, S V D. Second one is P C A. P C A is principal component analysis. ये दोनों करते क्या हैं? ये हाई डायमेंशन डेटा को एक सिंगल ग्राफ में प्लॉट करने के लिए हेल्पफुल होते हैं और उनको छोटी डायमेंशन में तोड़ देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं। मिसाल आपको देता हूं, बहुत बड़ी जानवरों की बॉडी पड़ी हो, किसी खेत में पड़ी हो, तो बाद में हड्डियां रह जाती है ना अक्सर औकात, वो सारे के सारा डिकम्पोज हो जाता है। डिकम्पोज मीन बड़े मॉलिक्यूल से छोटे मॉलिक्यूल में तोड़ना, या बड़ी चीजों को छोटी चीजों में तोड़ना, या बड़ी डायमेंशन को छोटी डायमेंशन में तोड़ना, डिकम्पोज करना, ठीक है। अब डिकम्पोज, अगर आपको डिकम्पोज डेटा करने आता है then you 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 can also work on the imputation of values based on the matrix completion, ठीक है। और इसके अंदर जो मेन काम होता है वो ये होता है कि आपकी डायमेंशन जो है वो जब बहुत बड़ी हो तब आप ये वाला मेथड यूज करते हैं मैट्रिक्स कंप्लीशन का, जिसके अंदर सिंगुलर वैल्यू डिकम्पोजिशन और दूसरा मेथड है। इसके अलावा भी मेथड्स हैं इसके अंदर, लेकिन ये दो मैंने इस वजह से बताया था कि आपको याद रहे। हमने imputation की बात की हो, और जो आज की दुनिया का सबसे बेहतरीन काम है, मैं यहाँ पे सिर्फ नाम लिखूंगा, तेरहवां हमारा मेथड है which is deep learning की बात ना हो तो ये फिर हमने किया ही कुछ नहीं है, ठीक है। मशीन लर्निंग तो basically deep learning is also machine learning, लेकिन आजकल जो बड़े बड़े एल्गोरिथम यूज हो रहे हैं बड़े बड़े डेटा वेयर हाउसेस के अंदर, that is based on deep learning algorithm. जो छोटे जो ट्रेडिशनल एल्गोरिथम है उनको अगर आप नहीं समझ सकते तो बड़े एल्गोरिथम को नहीं समझ सकते, ये मेरा मानना है। बाकी कुछ लोग ऐसे भी मैंने देखे सीधा डी एल से स्टार्ट करते हैं और वहीं पे आगे जाते रहते हैं। It's their choice, they they know कि ये सारी चीजें हैं, लेकिन जब आप भी कोई चीज स्टार्ट करें तो बेसिस से करें वो बेहतर है। अच्छा, डीप लर्निंग में क्या होता है? डीप लर्निंग के अंदर आपके पास ऑटोमेटिकली न्यूरॉन की लेयर्स होती हैं, समथिंग लाइक this. ये आपको मैं पढ़ाऊंगा भी तो सो परेशान नहीं होना आपने, ये मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे। और फिर ये न्यूरॉन की लेयर्स आपस में अटैच होती हैं, समथिंग लाइक this. फिर ये अटैच होने के बाद आपको इक्वेशंस देती हैं। एट the end आपके पास एक इक्वेशन आनी होती है, ठीक है, इसी को तो मॉडल कहते हैं ना, अगर आपको याद हो। और ये इक्वेशन अगर डीप लर्निंग के मॉडल्स के थ्रू आप ले रहे हैं और इस इक्वेशन से आप कोई भी मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट कर रहे हैं, that is the method we utilize in deep learning imputation, ठीक है। और ये होता कैसे है? ये बेसिकली आपके पास जनरेटिव मॉडल्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं एक एक मेथड की बात करूं या मॉडल की बात करूं, that is auto encoder, ठीक है। ये टेंसर फ्लो के अंदर इजीली पड़े हुए हैं। अगर आपको टेंसर फ्लो की लाइब्रेरी का नहीं पता, so we will see that T F मैंने यहाँ पे लिखा है TensorFlow, T E N S O R F L O W, burger आ जाता है कभी कभी R. So TensorFlow auto encoder is one of the methods and the second one is generative adversarial networks, GANs बोलते हैं हम इसे, GANs, generative, मुझे भी ये नहीं याद इसका पूरा नाम, सीधी सी बात है, मैं गैंस करके इसे बोलता होता हूँ। और अगर आपने याद करना that's good, अच्छी बात है, याद होना चाहिए, लेकिन कम से कम आपको पता होना चाहिए कि डीप लर्निंग में कुछ मॉडल है, ठीक है। तो ये सारे के सारे ना आपको imputation में हेल्प करते हैं। Imputation अगर आपको करने आ गई ना नल वैल्यूज की, आप यकीन माने आप प्री प्रोसेसिंग के मास्टर हो जाएंगे। और सिर्फ इस जॉब के ऊपर बाकायदा वैकेंसीज ओपन होती हैं बड़ी कंपनीज के अंदर। स्टार्टिंग पे जाते ही आपको उन्होंने ये नहीं कहना अल्लाह फड़ भी मॉडल बना दे, ना ना ना, वो छह सात माह रगड़ा देते हैं आपको, ट्रेन करते हैं कि ये हमारा डेटा यहाँ से आ रहा है, इस पे ई डी ए करो, चेक करो कि कौन सा डेटा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, जो हमारा अगला टॉपिक भी है फीचर सिलेक्शन का उसमें भी हम देखेंगे। तो कैसे हमने कौन कौन सी मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करना चाहा, तुमने कैसे की, ये क्यों नहीं मॉडल यूज किया। आपके छह सात माह से एक साल तक उसी पे लगता है। और अगर आप जॉब का टाइटल देखें वो होता जूनियर डेटा साइंटिस्ट या डेटा एनालिस्ट ही होता है। कुछ भी हो आपकी जॉब का टाइटल बिफोर हैंड मॉडल पे जाने से पहले, क्योंकि मॉडल जो है वो बड़े वहां पे जो पहले से काम करने ना लोग वो तैयार करते हैं, क्योंकि उनको इच्ची बिच्ची जिसे मैं बोलता हूँ ना, या हर एक चीज उस मॉडल की पता होता है। वो अगर उसको सारी चीजों का पता है तो फिर ही वो मॉडल ट्रेन करेगा। उसे पता है कि लास्ट टाइम हमारी एक्यूरेसी इतनी थी, अब इतनी होगी, आप जितना मर्जी उनके साथ रहें। सो इस वजह से मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि ई डी ए के साथ साथ मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट करना सीखें और मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट करते हुए मैथमेटिकल मॉडल्स को लर्न करना सीखें। उसकी वो पुरानी चीज़ों पे ना जाएं कि आपने कैसे किया कैसे नहीं किया, मीन मीडियन मॉड से आप कर सकते हैं। You can do a lot of other things as well. ये कुछ मेथड मैंने आपको बताए थे, ठीक है। अब आपका काम ये है कि इन मेथड्स के ऊपर कोड रन करना।
ठीक है, मैं आपको कुछ जो एग्जाम्पल्स है यहाँ पे अभी बताने लगा हूँ, आपने ये फाइंड आउट करना है कि ये मतलब सारे के सारे नहीं, टॉप फाइव, वही बात मैं करता हूँ, टॉप फाइव कौन कौन से हैं। सबसे पहले अगर मैं नाम लूँ ना, तो हमारे पास नंबर वन पे यहाँ पे लिखता हूँ मैं टॉप फाइव जो मुझे पसंद है। मैं पर्सनल ओपिनियन देने लगा हूँ और मेरे अपने नॉलेज की बेस में मैं बताने लगा हूँ। पहला मॉडल ऑब्वियसली ड्रॉपिंग मुझे नहीं पसंद, ये मेथड भी नहीं है, मतलब एक चीज को आप निकाल रहे हैं उसको कह रहे हैं मेथड, मेथड है, लेकिन कब ड्रॉप करना है, क्यों ड्रॉप करना है, that depends on the context of data. अगर डेटा में वो ईमेल का आ रहा है, फॉर एग्जांपल एक डेटा हमारे पास है गूगल का, उसमें आप ईमेल को कभी जिंदगी में इंप्यूट ही नहीं कर सकते भाई, क्या कर सकते हैं? बिल्कुल वो ना होने के बराबर है imputation उसकी। सो, इस वजह से वैसे कॉलम्स को आप वैसे ड्रॉप कर दें। So dropping is not method, मैं उसको मेथड कंसीडर नहीं करता, टेक्निक बोल सकता हूँ वैसे। Second one is mean median mode को आप यूज करें जरूर स्टार्ट में, मीन मीडियन मॉड, इन तीनों को मैं एक ही जगह पे लिखता हूँ। पहला मेथड ये, दूसरा आपका के एन एन इम्प्यूटर, तीसरा आपका एक मैं नाम बोल रहा हूँ इटरेटिव इम्प्यूटर। ये अब आपने देखना है कि ये कौन सी कैटेगरी में आ रहा है, ठीक है। इटरेटिव इम्प्यूटर क्या होता है इसको आपने देखना है। फिर चौथा हमारे पास जो मुझे पसंद है ना बेसिकली, उसकी अगर बात की जाए that is, अगर मैं यहाँ पे आपको ऊपर जाके दोबारा दिखाऊं, this one interpolation, क्योंकि ये टाइम सीरीज में अगर आप इंटरपोलेट कर लें डेटा को that's enough. Interpolation ये टाइम सीरीज के लिए बता रहा हूं। एंड पांचवा is D L method अभी के लिए, क्योंकि आप अभी तक उस पर नहीं गए जो मैट्रिक्स कंप्लीशन है, that is really a complex method. तो ये पांच मेथड अगर आपको पता है ना that's enough for you, ठीक है, सही हो गया। और इन मेथड्स को हम बारी बारी देखेंगे भी। हमारी इस क्लास को तकरीबन डेढ़ दो घंटे के करीब होने वाले हैं। अगर आप थक गए हैं then I can stop here, otherwise we can see कि कोडिंग भी थोड़ी सी करके देख लें अगर। अच्छा बोल मैं रहा हूँ और आप थक जाएं, क्या ही बात है, ज़ाहिर बात है परेशान होता है बंदा, I know that, कोई मसला नहीं है। ओके जी, मैं इसको यहाँ पे स्टॉप करता हूँ। यहाँ से अपनी आपको के एन एन का तो बता दूँ ना ज़रा कि किस तरीके से वो इम्प्यूट करता है, क्या ख्याल है? एक आपको बता देता हूँ, बाकी आप फिर देख लीजिएगा, ठीक है जी।
ये जनाब आपके सामने स्क्रीन नजर आ रही होगी, मैं सिर्फ ये वाला बता दूं, then we will stop. Okay, अच्छी बात है, उमर भाई ने बोला कि तरावी इमाम पढ़ाता है लेकिन अवाम पीछे पढ़ते पढ़ते थक जाती है। अच्छा जी, नल वैल्यूज को इम्प्यूट करने के लिए हम यहाँ पे आप देखते हैं एक मेथड जो मैंने के नियरेस्ट नेबर का आपको बताया था और बड़ी आसान एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताने लगा हूँ। हमने सबसे पहले किया import pandas as P D, second हमारे पास है from S K learn dot impute import, हमने यहाँ पे करना है के एन एन इम्प्यूटर। अच्छा by the way S K learn के अंदर ना बहुत ज्यादा इम्प्यूटर पड़े हुए हैं, जस्ट एक्सप्लोर देम। मैं लिंक आपको भेज देता हूँ। इंप्यूटिंग मिसिंग वैल्यूज, उस पर पूरा चैप्टर है सिक्स पॉइंट फोर उनकी डॉक्यूमेंटेशन का। यूनिवेरिएट, मल्टीवेरिएट, एक वेरिएबल की बेस पे, दो वेरिएबल्स की बेस पे, so and and so forth. मैं ये आपको उसका पूरा लिंक भेज देता हूँ। बातें वही हैं जो मैंने बताई हैं आपको, बट वो थोड़े डिफरेंट टच के अंदर है। ये मैंने आपको अभी लिंक भेज दिया, ठीक है। अब बात करते हैं जनाब आपकी इम्प्यूटर की। के एन एन इम्प्यूटर मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, के नियरेस्ट नेबर का। हमने create a simple data set हम करते हैं, डेटा सेट को यहाँ पे बनाते हैं, डेटा is equal to यहाँ पे P D dot data frame कर लेता हूँ मैं, और इसके अंदर डेटा फ्रेम बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे चेक करें कि ऑटोमेटिकली इसके अंदर मैं import numpy as N P भी कर लेता हूँ। तो बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे, ए बी और सी तीन कॉलम बनाए हैं, ठीक है। और यहाँ पे बल्कि एन नमपाई नहीं मैं करता, आपको सिंपल नन वैल्यूज के हिसाब से बता देता हूँ, ठीक है। इसको मैं लिखता हूँ नन। अच्छा, नन भी जो है एक कैटेगरी है इसकी, मतलब सेम नाम है इसका नल वैल्यूज का, ठीक है। ये मैंने एक डेटा फ्रेम बनाया, डेटा मैंने इसे बोल दिया, ठीक है, या इसको डी एफ बोल देते हैं, डी एफ बोल देते हैं, ओके हो गया। ये मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ, होपफुली ये रन हो जाएगा। अक्सर औकात पैड़ी भी लग जाती है, मेरे साथ अक्सर हो जाता है ऐसा। तो मैं डी एफ डॉट हेड करता हूँ, ये हमारे पास एक डेटा सेट आ गया। अब मैं आपको जो कल एक एक्सटेंशन बताई थी डेटा रैंगलर की, वो भाई ये यहाँ पे आ जाती है, जैसे आपने हेड करना है आपके पास आ जानी है। लो है कि नहीं मजे? वो जैसे भोला नहीं कहता मजे, ये वो वाले मजे हैं। और ये वही बंदा जान सकता है जिसने सही मेहनत करके कोडिंग सीखी हो, एंड ते अगला बंदा पिस्तौल कर ले। समझ रहे हैं ना बात कि छह महीने ला के कराटे सीख के लड़न वास्ते अगले ने पिस्तौल कर लिया। सो, यहाँ पे वही बात हुई है कि हमने डाटा रैंगलिंग सीखी है पिछले दो माह लगा के, अगले ने एक्सटेंशन कर दी। सो, हमने यहाँ पे डेटा हेड किया। अब मैं क्या करता हूँ, इम्प्यूटर को इंपोर्ट करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। बल्कि मैं एक ही कोड के अंदर आपको करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ आए यहीं पे, और ये कोड आपको मैं भेज दूंगा। यहाँ पे हमने creating an imputer, basically imputer आप यहाँ पे लिखते हैं, मुझे पता था इसने दे देना है, और यहाँ पे नंबर ऑफ नेबर्स मैं दो कर देता हूँ। रीजन क्या है दो करने की, क्योंकि यहाँ पे वैल्यूज मेरे पास कम है। अगर मैं यहाँ पे वैल्यूज और ऐड कर दूं, मतलब यहाँ पे है जी दो तीन छह कर दी वैल्यूज मैंने, और यहाँ पे तीन और तीन छह यहाँ पे होगी, नन कॉमा फाइव सिक्स, तो यहाँ पे भी छह होगी, तो छह छह वैल्यू कर दिया मैंने, नेबर दो रख लिए, ठीक है। इम्प्यूटर मैंने क्रिएट किया, ये मेरे पास इम्प्यूटर भी बन गया, ओके हो गया। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इम्प्यूट करूंगा डेटा को। उसके लिए सिंपल वही है, स्केलिंग जैसे हमने की थी, फिट करना है इसे। याद है ना स्केलिंग हमने क्या किया था, इनकोडिंग भी वैसे की थी। अब इस तरह इम्प्यूटर भी वैसे चलना है। इम्प्यूटर डॉट फिट, उसको डी एफ के ऊपर आपने फिट कर देना, that's it, ठीक है। अब इसको अगर आपने सेपरेट रखना है तो इसको मैं बोलता हूं D F underscore imputed is equal to underscore दूर लग गया। तो मैंने यहाँ पे एक नया डेटा फ्रेम बना लिया D F underscore imputed के नाम से। अब आपको दोनों दिखाता हूँ, डी एफ डॉट हेड, ये हो गया डी एफ वाला जिसके अंदर नल वैल्यूज हैं, D F underscore imputed dot head, पैड़ी ना लगे बाकी खैर है, लग गई पैड़ी, has no attribute head, D F underscore imputed has no attribute head. I know why, इसको मैं आपको भी बताता हूँ, क्योंकि अब हमने इसको ट्रांसफॉर्म भी करना है। Okay, now we will see, एक मिनट, रिप्लेस करनी है वैल्यूज इन ओरिजिनल डेटा। उसके लिए हम करेंगे df imputed dot transform df, df imputed dot transform df, and yes, that's how we do it. तो होता क्या है, इसके कुछ स्टेप्स जो है मैं अभी आपको बताता हूँ, फिर इसको डिटेल में हम देखते हैं। हमने पहले ये वाला हमारे पास था जी एस के लर्न का के एन एन इम्प्यूटर।
के एन एन imputer को जब हमने बुलाया यहाँ पे, हमारा ये डेटा अगर टाइटैनिक का होता तो it's fine, Titanic का भी होता नो इशू। हमने यहाँ पे क्रिएट किया एक इम्प्यूटर, ठीक है, और फिर हमने उसको क्या किया, फिट कर दिया डेटा पे। उससे हमारे पास क्या आया, data frame, imputed data frame हमारे पास एक एल्गोरिथम आ गया, ठीक है। इसको अगर हम बोलें इंप्यूटेड डेटा, तो यहाँ पे हमारे पास इंप्यूटेड डेटा आ गया, लेकिन वो इंप्यूटेड डेटा जो है वो बेसिकली एस के लर्न के एल्गोरिथम के अंदर से है, जो इंप्यूटेड डेटा। उस इंप्यूटेड डेटा की इक्वेशन और मॉडल को हमने फिर दोबारा से ट्रांसफॉर्म करवाना है डी एफ के अंदर, ताकि वो जो इंप्यूट किया हमने डेटा वो इनसाइड डी एफ चला जाए। So this is how we transform that data. अब हम देखते हैं कि अगर हमारे पास इसको अगर हम बोलें डी एफ अंडरस्कोर इंप्यूटेड, इसको बोल देते हैं सिर्फ इंप्यूटेड, ताकि मैं डी एफ इंप्यूटेड को यहाँ पे प्रिंट करवा सकूं और यहाँ पे भी। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे नंबर चेंज करूं, इसके चार कर दूं, तो आप चेक करें कि वैल्यू में फर्क आया आपके पास, फर्क आया दोनों में? कहाँ पे फर्क आया? यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव है, यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव है, ऐसे ही है, समझ रहे हैं? तो अगर मैं इसके नेबर्स को दो कर दूं, अब चेक करें तो, अगर मैं इसको एक कर दूं, अब चेक करें तो, अब डिस्क्रीट वैल्यूज आने स्टार्ट होगी ना हमारे पास, क्योंकि एक वैल्यू का दूसरे ऊपर इफेक्ट आ रहा है। अगर मैं इसी को चार पांच कर दूं, छह कर सात कर देते हैं, हो गया जी। अब मुझे एक बात बताएं, हमारे पास टोटल वैल्यूज कितनी है यहाँ पे? तीन और तीन छह, पर सेक्शन हमारे पास वैल्यू छह है। हमने नंबर ऑफ नेबर्स कितने कर दिए? सात। अगर मैं इसी को दस करता हूं, ये लें, अगर मैं इसी को पचास कर दूं, फिर भी इंप्यूट हो रही है। वजह क्या है? वो क्या कर रहा है, वो अवेलेबल नेबर्स को देख के इंप्यूट कर रहा है। It is not training, ये सिर्फ इंप्यूट कर रहा है वैल्यूज को उसकी बेस पे। सो you can see कि यहाँ पे ये पैरामीटर आ गया। अगर आप इंप्यूटर के गेट पैरामीटर्स लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं। I hope कि यहाँ पे आ जाएंगे imputer dot get params.
Get params, get params, आ जाओ भाई, यस this one. तो आप क्या कर सकते हैं, आप बेसिकली इसके अंदर भी आप इम्प्यूटर के भी पैरामीटर्स को चेंज कर सकते हैं, नेबर्स हो गया, फंक्शन हो गया और बाकी चीजें, वेट्स वगैरह और सारी चीज, ठीक है। So you can play around this, और यहाँ पे ये सारा काम आप कर सकते हैं। एक सिंपल सा एल्गोरिथम मैं यहाँ पर आपको लगा के दिखा देता हूँ कि टाइटैनिक के डेटा सेट पे ये कैसे काम करेगा। ये मैं सिर्फ कोड कॉपी कर कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ सिर्फ आपको दिखाने के लिए। और हम यहाँ पे टाइटैनिक के data is equal to S N S के साथ कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास डेटा यहाँ पे नहीं है, ठीक है। Import seaborn as S N S, और यहाँ पे S N S dot load data set हमें करना पड़ेगा टाइटैनिक। Let's hope कि ये काम करेगा, एरर देगा मुझे लग रहा है, बिल्कुल देगा। क्यों देगा? क्योंकि डेटा जो है वो डिफरेंट आ गया हमारे पास। None of index age fare type are not in the columns, क्योंकि स्पेलिंग छोटे हैं इसके। ऐसा ही है जी, यस सेम वही काम है जी हमारे पास एज और फेयर के। अच्छा, हमने क्या किया, डेटा इंपोर्ट किया, रेलिवेंट कॉलम्स को सिलेक्ट कर लिया जिनकी imputation करनी है। ये पॉइंट बड़ा नोट करने वाला है। Create a new data frame with selected column, ठीक है, उसके अंदर हमने उसके कॉपी बना ली है। एंड then हमने क्या किया, इम्प्यूटर को यहाँ पे इम्प्यूट किया, ट्रांसफॉर्म कर दिया, साथ ही डॉट फिट ट्रांसफॉर्म आप सीधा भी लगा सकते हैं। एंड then आपने क्या किया, इम्प्यूटेड डेटा के साथ इसको इक्वलाइज करके आपके पास मॉडिफाइड डेटा फ्रेम आ गया सिंपली, सही है। तो ये चीज आपके पास अभी आपको मिल भी जाएगी, so you can work on this. आप एक तो तरीका ये है, बाकी जो बाकी तरीका कार है उसको इंशाल्लाह हम कल को देखेंगे वन बाय वन करके। और कल को हम एक और चीज देखने वाले हैं कि फीचर को सिलेक्ट कैसे करना है फॉर मशीन लर्निंग एल्गोरिथम। फिर इसके बाद हम चलेंगे हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग और साथ साथ एल्गोरिथम पढ़ते जाएंगे। तो आज जो हमने काम किया बेसिकली वो हमारा के एन एन प्लस हमारा imputation का काम था। मैं यहाँ पे इसी चीज को मैं स्टॉप करता हूँ और यहाँ से अपनी रिकॉर्डिंग स्टॉप कर देते हैं हम, जो मैं।